इंजिनिंग जॉब कुट की बहुत सारा रेजिस्टन्स भी पेस किया पैरेंट से रेलेटिव से या पच्छी जॉब में थे फिर उदर आगे वापस फिर से पढ़ोगे लेकिन ठीक है अगर फैंसला लिया है तो उसको प्रूब करके भी दिखाना है लेकिन मुझे इतना पत पता लगा कि आम बॉंड टीचर नमस्कार दोस्तों मैं सुरेश कुमार टेक्नोसाला फाउंडेशन की और शे आप सभी का हार्दिक श्वागत करता हूं अभी नंदन करता हूं अभी आप देख रहे हैं डिजिटल टीचर कहानी नामक्स्यों इस स्यों में हमारे साथ जोड आते हैं अमित कुमार जी ने टेक्नोलोजी का इस्तेमाल कैसे सिक्षन कारिये को बहतर बनाने में किया नमस्कार सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करने और आपकी पांडेशन का भी बहुत-बहुत धन्यवाद करने का हूंगा कि उन्होंने यह प्रयास किया है कि आई-सी से फायदा पहुंचा रहे हैं वह एक अलग बात है लेकिन उस उन प्रयासों को बहुत सारी शिक्षवों तक पहुंचाने का जो आपका प्रयास है वह कबिले तरीप पहला हमारा आपसे सवाल है कि आपकी पारिवारिक प्रश्ट भूमे शिक्ष्या अध्यापक का सफर जो मडर और जो पादर थे वो दोनुग ग्रॉफ्मेंट सर्वेंट थे और मेरे मडर जो है वह शिक्षिक्षक थे और मेरे एक बाई बैन और है मेरे लावार और जो मेरे अगरे बुद्रों शिस्टर है वो दोनौरा आइडयन है और एक जो है वो इस ताम 1972 लखनौ में ऐ सिस प्रफेसर कारे रते हैं और जो मेरी सिस्टर है वो विज्ञानिक हैं साइंकिस्ट हैं और आजकल अमेरिका में हैं और एक मैं हूं जो आजकल नवोदे विद्यालय सब्सक्राइब ने एक computer शिक्षक की तरह कार रहे हैं और मेरी जो प्रारंबिक शिक्षा है वो भी नवोदे विद्याले से ही हुई है मैं हिमाचल के ही एक नवोदे विद्याले मंडी से पढ़ा हूँ और इसके इलावा जो मेरा जो पढ़ाई है वो हिमाचल परदेश उनिवर्सटी से है या पर जो मास्टर से हों मेरा पुदकशित्रा उनिवर्सटी अधर्याना से है और इसके इलावा मेरी यहंपोल है वो अन्मलाई उनिवर्सटी तामिलनाडू से है प्रफेशन को देखें तो मैंने अपने पढ़ाने की जो शुरुआत है बहुत लेट की थी क्योंकि बाइप्रोफेशन में एक mechanical engineer हूँ और शुरुआत में मैंने ऐसे mechanical engineer ही industries में काम किया लेकिन बात में समझ आई कि ये वो रास्ता नहीं है जिस रास्ते पर हमें जाना है और एक life को एक meaningful mode देना है तो फिर जब ये समझ आया तो फिर हम वापिस आए और computer जो मैं side by side मेरा एक शौंक था मेरा एक hobby थी उसको मैंने एक career का रूप देने की कोश की और दिरे दिरे ये discover कर पाया कि मैं actually अंदर से एक born teacher हूँ और मैं आज अपने experience के बाद यही कह सकता हूँ proudly कह सकता हूँ कि मैं teacher by chance नहीं हूँ teacher by choice और कई careers से निकल के आते हुए मैं इस career तक पहुंचा हूँ लेकिन जो life की जो completeness है contentment है वो being a teacher ही मिली है पिछले 12-15 साल में चाहे मैं इंडिया में बढ़ाया हूँ चाहे मैं चाइना में पढ़ाया हूँ मैं चाइना में भी अध्यापक के रूप में कार्या कर चुका हूँ तो सबसे बड़ी जो contentment है जो सुपून है वो as a teacher ही मिला कि सर आप ने पढ़ाई engineering की की और फिर engineer भी काम किया और फिर एक सिक्सक की तरफ जो रुजान हुआ आपका और ये profession आपने चुना तो ये सफर किस तरीके का रहा और कैसे आपके दिमाख में ये आया कि नहीं मुझे एक सिक्सक बनना हूँ मैं ये भी सोचता हूँ कि जब मैंने engineering की और जाना चूस किया तो ये मेरा खुद का चुनाओ नहीं था ये चुनाओ मेरे parents का था क्योंकि उन्होंने भी कुछ अच्छे पड़े लिके लोगों के साथ consult किया कि अपने बच्चे को किस feed में डालना चाहिए तो उनके मेरा अपना अंदर से जो एक आवाज आती है वह नहीं थी तो ऐसा नहीं है क्योंकि मेनत है किसी सेक्टर में आप करें वह आपको फ़ल देगी देगी तो इंजिनिंग में भी जब मैं डिप्लोमा इन इंजिनिंग किया पहले बाद नहीं हमाई किया तो मैं इमाचल के टेक मैं आपको किसी काम को करने में मजा आये काम काम ना लगे वह फिलिंग नहीं थी ठीक है वह फिलिंग तब आती है जब आप वह काम करते हैं जो काम आपको बर्ड़न नहीं लगता क्योंकि आपका वो अंदर से आप उसके लिए बने है हाँ मैं पार्ट टाइम कभी-कभी प बिना कुछ सोचे समझे बस एक ही जगा पोकस है और उसकी थकावट भी मैसूस नहीं हो अगरती थी इवन रिफ्रेश्मेंट मैसूस हो आगरती थी कि आज मज़ा आ गया मेरा दिमाग जो है वह बहुत ही कूल डाउन हो गया मैं बहुत अच्छा मैसूस करता हूं तो वह में अगर मैं इहीं रहा तो मैं सिर्फ कुछ ही लोगों को benefit कर पाऊंगा मैं बहुत बड़ा कोई फरक society में change नहीं लेके आ सकता और नहीं मेरा पूरा potential इस्तमाल नहीं हो रहा है तो इक अलग तरह की negativity आपके अंदर आनी स्टार्ट होगी है फिर या तो आप उस negativity के अंदर दब जाओगे या फिर अपने आपको बाहर निकालोगे और वो चीज करोगे जो आपको सच में मज़ा आता है फिर इंजिनिंग जॉब कुट की बहुत सारा resistance भी पेस किया पैरेंट से relative से या पच्छी जॉब में थे फि होगी है लेकिन ठीक है अगर फैंसला लिया है तो उसको प्रूब करके भी दिखाना है लेकिन मुझे इतना पता था कि इस काम में मुझे मज़े मज़ा आता है तो बाद भी यह पता लगा कि I'm a born teacher तो यह चीज बहुत अच्छी है आज मैं शुकर गुजारूं उस decision का कि व वह आपको internal satisfaction जो मिलती है वह एक ऐसे profession में मिलती है जो आपको profession बोज ना लगे जहां आपको काम जो है वह आपको काम ना लगे वह एक बड़ा मज़ेदार चीज हो जहां आप लोगों के लिए भी कुछ कर रहे हैं और अपने मन को भी सुकून मिल रहा है और ठीक है विद्धाले में एक सिक्सक के रूप में आए तो आपने सबसे पहले किस तरीके से technology को इंट्रोड्यूज किया क्योंकि वह आपका interest एरिया भी था और उसमें आपको knowledge भी काफी था और खासकर आप चाइना से इंडिया में आए तो कैसे technology को विद्धाले में बच्चों के सा इंट्रोड्यूज किया हम थोड़ा वो जानने के लिए इच्छुक हैं यह बहुत ही बढ़िया आपका सवाल भी है क्योंकि शुरुवात हमेशा important होती है तो actually सबसे पहले जब मैंने नवोदे विद्धाले में ऐसे शुक्षक जॉइन किया तो उस टाइम पर मेरे मुझे पढ़ाते पढ़ाते यह चैलेंज में सूस होने लगा कि क्या थोड़ा सा नवोदे विद्धाले के बच्चों के बारे में जानेंगे क्योंकि मैं खुद भी नवोदे विद्धाले से पढ़ा होना तो 80% जो बच्चे हैं वो रूरल बैग्राउंड के होते हैं और सिरफ 20% तो इस वज़े से एक बहुत बड़ा गैप है रूरल और अर्बन बच्चों की सोच में स्किल्स में हर जगा एक गैप है बहुत जाला और एज़े टीचर एक चैलेंज है और सेकेंड चीज जो इस गैप के कारण आगे उबर के आती है वो आती है slow learner और bright students कि कुछ बच्चे हैं वो हर चीज को धीरे धीरे पकड़ते हैं कुछ बच्चे हैं वो एकदम से grasp करते हैं उसका फरक ये भी है कि उनकी background का भी फरक है कुछ students है जो Hindi medium से पढ़ गया हमारे पास नगोदे में आते हैं कुछ student है जो English medium से पढ़ गया आते हैं कुछ है मतलब वही जो urban और rural वाला तो वह सारा gap वहां आके reflect करता है बच्चों पूर पर और इस वजह से कुछ लोग अपने आपको उन्हें हीन बावना आ जाती है मतलब एक inferiority complex आ जाता है कि हम लोग बाकी लोगों के साथ compete नहीं कर पाया है तो सबसे बड़ा challenge वही था technology को introduce करने के लिए तो यह जब मुझे एक साल हो गया analyze मैंने किया कि कहां कमी हो रही है तो उसके बाद मैंने अपने personal network के तूँछ professors के तूँछ contact किया तो पता लगा कि spoken tutorial IIT Bombay का एक project है और उस project में 16 अलगलग बाश्राओं में computer की basic से लेके advanced skills को सिखाया जा रहा है और यह project free of cost है MHRD funded है obviously आज कल हम ministry of education बोल रहे हैं पहले MHRD था तो MHRD funded यह project था IIT Bombay के पास था लेकिन इस project को लोगों ने सही रूप में बहुत कम लोगों ने इसको इसको इस्तेमाल किया और इसका फायदा उठाया मुझे पता लगा कि यह free and open source software की पढ़ाई करवाते हैं क्यूंकि मैं चाइना में रहा था तो चाइना में free and open source का concept मैंने बहुत सुना था और इतना पता था कि 75% of electronic product in the world वो चाइना में बन रहे हैं उसका कारण भी यह है कि वो लोग free and open source software पर काम करते हैं और उनको factory of the world कहा जाता है तो वो चीज़ एक mind में थी कि वही चीज़ अगर free and open source हमारे students सीखेंगे उसके बारे में awareness होगी तो आने वाले टाइम में यह बहुत बड़ा positive impact हो सका है और अर्बन और रूरल के बीच का वो gap bridge करने का एक मौका था तो वहां उस IIT Bombay प्रोजेक्ट में कुछ ऐसे courses थे जैसे computer के ही जो मेरे syllabus में भी थे तो मैंने उस courses को अपने syllabus के साथ align किया कहा मैं बच्चों को पायदा पहुँचा पाऊं तो उससे क्या हुआ कि कुछ student जो मेरी class में क्लास में limited time रहता है तो उनको मैं one to one time नहीं दे पा रहा था तो वहां जो student slow learner है जो मेरी class में catch up नहीं कर पाते पीछे रह जाते हैं तो उनको कुछ extra time दिया जाए उस project के audio video tutorial के माध्यम से वो self-paced e-learning करें और जहां उन्हें problem आती है वहां में उनकी help भी कर पाऊं और लेकिन जो bright learner हैं जो आगे भागना जानते हैं उनको भी control करने का बहुत अच्छा मौका था क्योंकि वो लोग syllabus का काम एकदम से खतम कर दिया करते थे लेकिन उसके इलावा भी उन्हें कुछी है hungry है वो सीखने के लिए तो उनके लिए फिर वही कुछ advanced sources थे वो उनको कहा कि आप जब syllabus खतम हो गया तो आगे बढ़िए थोड़ा तो उनके लिए वो एक जो उनकी अंदर की book है वो meeting और जो slow learner थे उनके अंदर जो एक inferiority complex था वो नहीं आया क्योंकि उन्होंने अपने pace से धीरे धीरे क्योंकि वो subtitles भी हैं और हिंदी में भी हैं मतलब उनकी अपनी language मे जो वो जिस language में वो comfortable है तो वो एक gap था वो bridge होना start हुआ तो उसके बाद हमने ये school में experiment किया फिर देखा कि पूरी स्टेट में भी ये project कहीं stand नहीं करता है क्योंकि IIT Bombay काफी दूर है माचल से इस वज़े से वहां regularly लोग visit नहीं कर पाते हैं तो volunteer कि आपने आपको मैंने कि आप यहां क्यों नहीं कर पारें colleges में ये project को तो वहां से जो representative थे उन्होंने बताया कि हम लोगों के लिए आना frequently possible नहीं हो पाता हम साल में एक तो चकर ही लगा पाते हैं तो अगर हमें कोई one point contact वहां मिल जाए जो हमारे लिए ये काम में help कर दे तो it will be good तो वहां मैंने थो ट्रेनिंग दी और workshop समने organize की जहां से यह चीज फैल गए फ्रॉजेक्ट फ्री था फंडेट था सिर्फ लोगों तक सही मादियम से पहुचना था तो उसको पहुचाने में कुछ टेक्निकल चीज़ें थी उसकी monitoring की वह करने में help की तो ultimately लगवग 14 से 16 दो एक साल में ये project थ पहुचा और उस वज़े से 38,000 से इस मादियम से बेनेफिट हुए और इसी कारण मेरा जुनाओ नेशनल ICT आवार्ड के लिए भी किया गया और माहिम माहिम प्रेजेंट आफ इंडिया ने मुझे उस चीज से नवाजा लेकिन ये एक effort था सही सोच के साथ किया गया जो मतल प्लेसिंग्स मुझे मिली लेकिन सोच ये थी कि रूरल और अर्बन या उसका ब्राइट लर्नर्स की बीच का जो गैप है उसे प्रेज करना तो सर आपकी जो कंप्यूटर की क्लास है वो किस तरीके की होती है बतलब किस तरीके की अप्रोच के साथ आप बच्चों को पढ़ाते हैं आपकी पेड़ागोजी क्या होती है या किन टेक्निक्स का आप अपनी क्लास में इस्तेमाल करते हैं तो हम उसके वारे में जानने के जवाब में जिस तरीके से बताया कि ये शुरुवात हुई थी तो हमें तो लग रहा है कि काफी बड़ी शुरुवात है तो हम क्लास्रूम के अंदर की प्रोसेस भी जानने के लिए बड़े चुक है सफर अभी चल रहा है लेकिन उसके इलावा बहुत कुछ हम लोग सीखते के और उसको अपनी क्लास में लेके आते रहे अब उसमें से जो पेड़ागोजी या अप्रोच या टिक्नीक आप कह रहे हैं तो मैं मैक्सिमम अपनी क्लास में क्लास्रूम अप्रोच का इस्तमाल करता हूं इसे पल्टी कख्षा भी कहते हैं तो सहयोग से की गई पल्टी कख्षा तो इसमें क्या होता है कि इस conventional class से बिलकुल अलग होती है मतलब उसमें क्या होता है कि students का roll 70% हो जाता है और 30% educator का हो जाता है जो कि conventional methodology में उल्टा होता है आम दोर पर होता है कि teacher जो है वो lecture दे रहा है student उसके notes ले रहा है और उसके बाग वो homework कर रहा है अगर उसे मन में कोई सवाल आया तो वो teacher से पूछ रहा है otherwise वो उसी का assessment भी दे रहा है बस इतना है लेकिन flipped classroom में क्या होता है student को जो काम है वो class में नहीं करना है उसे त्यारी करनी है किसी topic की अपने गर पे या non-academic arts में वो त्यारी करता है और उसके बाद वो topic को अपने class के सब्सक्राइब करके उसे और अच्छा presentable form देता है फिर वो लोग मिलके class में अपने topic को present करते हैं क्योंकि अब वो पढ़ाने जा रहे हैं तो मेरा मानना यह है कि आदमी तब सीखता है जब वो किसी को सिखाने की कोशिश करता है तो जब वो पढ़ते हैं इस सोच के साथ कि उन्होंने मुझे पढ़ाना है तो उनका effort भी बहुत focused होता है और बहुत ही जील के साथ वो त्या और एक है Microsoft का Flipgrid. Microsoft Flipgrid वीडियो प्लाटफॉम है और वेकलेट जो है वो e-content organization प्लाटफॉम है तो students, मेरे students जो है वो Flipgrid भी इस्तिमाल करते हैं, वेकलेट भी इस्तिमाल करते हैं, मैं उनके साथ जो अपनी topic है, discussion का वो Flipgrid या वेकलेट के माधियम से share करता हूं और वो लोग अपनी presentation उसमें record भी करते हैं और वेकलेट में बनाते भी हैं, उसके बाद वो class में मुझे present करते हैं, like they are teaching me and the other class, their fellow classmates, तो उससे क्या होता है कि एक तो उनकी creativity, उसके बाद उनकी critical thinking, उसके बाद उनकी communication skills, उनकी presentation skills, उनकी coordination skills, collaboration, जिसे हम कहते हैं, वो चीज एकदम निखरती हैं, in fact, initial stage पे वो develop होती हैं, उसके बाद वो ने करती हैं, और ये चीज उन्हें पता भी नहीं लगता है, actually वो अपना subject matter पर work कर रहे होता हैं, लेकिन subject matter पर work करते करते हैं, वो लोग अपनी कौन सी 3-4-5-6 skills को साथ में निखार रहे होता हैं, उन्हें खुद भी नहीं पत प्रिपेर करके एक बार फिर से आना जीए, वो शाय नहीं करते हैं, वो एक्स्प्रेस करते हैं, तो ये उनका जो उनके अंदर जो ये किसमी सदी की skills हैं, ये introduce भी हो जाती है, means ये learning with fun ही है, लेकिन ये clip classroom में हो ये रहा है कि बच्चों की involvement जादा है, student-centric learning है, और मेरी खु उन students पर focus करने पर लगा सकता हूँ, जो students को मेरी जरूरत है, remedial teaching के रहे हैं, सर अभी तक आपने कौन-कौन से नए initiative लिये हैं, या नए पहल की हैं, जो काफी प्रभावी आपको लगता है? teaching learning process में blended learning को introduce करने के लिए मैंने spoken tutorial IIT को पॉंबे के courses के साथ अपने syllabus को align किया, तांकि बच्चों को एक extra perspective मिल सके, और slow learner और bright learner की बीच का gap जो है, वो bridge हो सके, ये एक blended learning की जो अप्रोच है, ये बहुत ही पायदेमंद रही, effective रही, इसके लावा flipped classroom, जो है, वो एक, बहुत ही satisfactory experiment रहा, और heavy है, और उसमें हमने flip trade और brake light के जरीए किया, और skype in classroom के जरीए, हमने बच्चों को classroom की चार दिवारी से बाहर निकाला, और उन्हें इंडिया के बाहर जो हो रहा है, उन classroom के साथ भी जोड़ा, इसके इलावा, अब क्यूंकि हमारा जो education system है, ultimately वहाँ अभी भी student को marks sheet से ही evaluate किया जाता है, कितने आपके marks paper में आए, तो वहाँ वो skill चाहिए, जो 21st century skill नहीं है, मतलब memorization, उनको याद रखना है, ताकि वो अच्छी तरह से attempt कर पाएं अपने paper को, तो उसके लिए मैंने mind mapping और concept mapping, जो है, वो अपने curriculum में introduce की, तो पूरे साल students जो भी chapter finish करते हैं, individual student, उस chapter का mind map create करता है, और उसके लिए tool हम free mind भी करते हैं, use free plane भी use करते हैं, और poplet भी use करते हैं, और नए initiatives की बात करें, तो नवदे विदेले की तरफ से ही एक initiative है, वहाँ Oxford University, इंग्लेंड की एक, उनकी एक NGO है, कार्टा इनिशेटिव करके, तो वो जो कार्टा इनिशेटिव है, उनके जरिये हैं, बच्चों को करियर, गाइडेंस, और साथ में 21st century school development की तरफ लेके जा रहे हैं, अभी next month से हम new education policy में ये प्रस्तावित है कि coding जो है, वो बच्चों को 6 से सिखाई जानी चाहिए, तो उस सोच को रखते हुए, काटा इनिशेटिव से साथ, हम मिलके coding को syllabus में लाने की कोशिश कर रहे हैं, सर इन सब कारियों में आपकी उपलब्धिया किस तरीके की रही हैं, आप भी उपलब्धियों के लिए काम नहीं करता है, काम हम करते हैं इस चीज़ के लिए कि मन को satisfaction मिले, 2015 में मुझे President of India से National ICT Award से नवाजा गया है, और इसके इलावा, अभी 2020 में भी मुझे National Award के लिए नॉमिनेट किया गया था, और इसके इलावा, बहुत सारी NGOs और Worldwide Organizations हैं, जिनके द्वारा Felicitation हुआ है, इस एक Global Teacher Award है, उससे 2019 में मुझे मिला, National Innovative Educator 2019 मुझे मिला, ऐसे बहुत सारी और इवन Microsoft Change Maker Award है, तो बहुत सारी अवार्ड, अवार्ड एक्चली सेकेंडरी हो जाते हैं, बेसिक आपकी satisfaction है, अवार्ड अर्वार्ड है, तो सर, Digital Teacher नामक जो show हमने चलाया है, तो इस show में आपके साथी अगर हैं, और आपको मौका मिले उनको nominate करने का, तो वो कौन दो-तीन लोग होंगे, जो हमारे साथ Digital Teacher कहानी का हिस्सा बनेगे, जिनको आप देखना चाहते हैं, Digital Teacher कहानी के show में, या दो teachers हैं, दो गुरू हैं, जिनको मैं यहां quote करूँगा, एक नवोदे विदेले स्मिती में ही काररत हैं, शिरी संतोष बिसेन जी, जो कि आजकल शत्तिसगड में हैं, और एक हैं, खरी कृष्ण आरे जी, जो राजस्तान गर्मेंट में as a principal retired हैं, लेकिन आजकल राजस्तान की education policy में, जो तीन memory committee हैं में से एक हैं, धन्यवाद सर, तो अभी हमने अमित कुमार जी से जाना, कि कैसे टेकनोलोजी का उपयोग, सिक्सन कारिये को बेतर बनाने में किया जा सकता है, आपको यह कहानी पसंद आए, तो इसे like और share करना ना भूले, इसी तरीके की और भी कहानिया सुनने के लिए, टेकनोसाला का YouTube चैनल सस्क्राइब करें, क्या आप भी अपनी कक्सा में टेकनोलो से संप्रक करें, और बनिये डिजिटल टीचर कहानी का हिस्था, मिलते हैं, अगले सनिवार, नेक्स्ट एपिसोट में, नमस्ते